जय हिंद सभी फौजी pensioner बंधु, मुझे उम्मीद है आपका पेंशन निर्बाध रूप से आ रहा होगा। कुछ का sparsh में माइग्रेट हो चुका होगा, कुछ का अभी होना बाकी है। इतना तो तय है कि सबका माइग्रेट हो जाएगा। कुछ का OROP 2 का एरियर आ चुका होगा, यानी कि जिनका sparsh में माइग्रेशन हो चुका है उनका आ चुका होगा। एरियर का अमाउंट वन बाई फोर्थ है, यानी कि और बाकी अगले 18 महीने के अंदर बाकी भी आ जाएंगे। बढ़ा हुआ पेंशन भी फरवरी माह में आ जाएगा। और कुछ का अभी OROP का कुछ पता ही नहीं है कितना बढ़ा है, और कुछ को पता है तो यह पता लग रहा है कि घटा हुआ है। तो ये OROP 2 के भूचाल से जो हम लोग, कई लोग तो अवगत ही नहीं हो पाए हैं और कई ऊहापोह में हैं कितना बढ़ा नहीं बढ़ा। तो जिनका बढ़ गया तो उनको एरियर कैलकुलेशन सीट मिलेगा, चाहे बैंक से हो या sparsh से, वहां पर लोड किया जाएगा, वहां पर आप डाउनलोड कर सकते हैं और देख सकते हैं कि आपका ओल्ड बेसिक पेंशन कितना था और अभी कितना है और डीए लगाने के बाद कितना हो रहा, जो कि यूजुअली 54.6% हो रहा और उसका 1/4 आपको एरियर मिलेगा। तो ये तो है उनके लिए जिनको कि एरियर मिल चुका है या मिलने की संभावनाएं हैं, यानी कि टेबल नंबर 7 pcda के सर्कुलर 666 में जिनका भी बढ़ा हुआ दिख रहा है उनको तो एरियर आ गया या आ जाएगा, इतना तय है। लेकिन जिनका घटा हुआ दिख रहा है तो उनके लिए बड़े ही बेचैनी है कि क्या हमारा पेंशन घट जाएगा। तो सबसे पहला तो यही बता दूं कि उनका पेंशन घटेगा नहीं, प्रोटेक्शन रहेगा, जो भी मिल रहा वही मिलेगा, अनचेंज रहेगा, कोई भी बदलाव नहीं होगा। लेकिन यह वीडियो मूलतः उनके लिए ही है जिनको कि OROP 2 में उम्मीद थी और कुछ भी नहीं मिला, और उस उम्मीद को जगाने के लिए कई लोग कई तरह से प्रयास कर रहे हैं, जिसमें कि जंतर मंतर में धरना प्रदर्शन के आयोजन हो रहा, जो कि ऑलरेडी प्रारंभ हो चुका है 20 फरवरी 23 से ही यह चलेगा। 12 मार्च को बड़ा ही विस्तार रूप से किया जा रहा है। इसके साथ ही कई टॉप डिग्निटरीज को लेटर लिखा जा रहा है, जिसमें कि pcda के, अ, प्रिंसिपल डायरेक्टर हैं, उसके बाद जो ईएसडब्ल्यू में एमओडी का जो डिपार्टमेंट है, जो Ex-serviceman वेलफेयर को डील करता है, वहां लेटर दिया जा रहा है, अपने रिकॉर्ड ऑफिस को दिया जा रहा है। तो तमाम जगह जहां की संभावनाएं हैं वहां लेटर दिया जा रहा है इस विसंगतियां को दिखाने के लिए कि ये सब, ये सब विसंगतियां हैं, ये सबको दूर किया जाए, सलाह भी दिया जा रहा है। और इसके साथ ही अंतिम तो भारत में है ही कि हर कोई सुप्रीम कोर्ट तक जाने के लिए अधिकृत है, क्योंकि सबको इक्वलिटी का अधिकार मिला हुआ भारत के संविधान के द्वारा। तो हम सब में से कोई भी या ग्रुप में भी कोर्ट का रास्ता तो खटखटा ही सकता है ताकि उसे न्याय मिल जाए। तो इस वीडियो में हम मुख्यतः, मैं Narendra Kumar, wellness consultant, entrepreneur, trainer, मैं बात करूंगा कि OROP 2 में कौन-कौन सी विसंगतियां हैं, कौन-कौन सी एनोमली हैं, रिमेडी उसके क्या होंगे, हमें क्या करना है। अब ये तमाम बात जानें इससे पहले जरूरी है, जैसा कि हमारे कई बंधु ने या हमसे आग्रह किया था कि आप OROP के इतिहास के बारे में बताएं, आखिर इसका कंसेप्ट कैसे आया, जेनेसिस कैसे आया। तो मुझे लगा कि OROP 2 के बारे में ढेर सारी बात है जो कि शायद एक वीडियो में कवर नहीं होगा, पूरा श्रृंखला ही चाहिए और श्रृंखला हमने बनाया है। तो आज यही कोशिश करेंगे कि यथासंभव इसके जेनेसिस की बात करें, इसके एनोमलीज क्या-क्या विसंगतियां हैं, उसके क्या-क्या कुप्रभाव हम पर पड़ रहे हैं, पड़ सकते हैं, इन तमाम बातों पर हम बात करने मूलतः जा रहे हैं। यह बात मैं प्रारंभ करूं इससे आप सभी बंधुओं से विनम्र निवेदन करता हूं कि आप Living Happily में अगर अभी पहली बार आए हैं तो अवश्य ही सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और अपने फ्रेंड रिलेटिव के साथ भी साझा करें ताकि वह भी इसके बेनिफिशरी बन सकें। और आपके सब्सक्रिप्शन से ही यूट्यूब का इस तरह से एल्गोरिथम है कि हमारे चैनल का रास्ता साफ होता है विकास और वृद्धि का, और आपके लिए भी कई तरह के इंटाइटलमेंट मिल जाते हैं, जैसे कि आप कमेंट कर सकते हैं, पूछ सकते हैं, बता सकते हैं। यह काम तभी होगा जब आप सब्सक्राइब किए हैं, तो अवश्य ही सब्सक्राइब करें, जिसके लिए मैं सदैव विनम्र निवेदन करते रहता हूं। तो अब मैं आता हूं मूल विषय पर कि OROP 2 का जो जेनेसिस है, तो यह जेनेसिस शुरू होता है 1973 से। अब यह 1973 सुनते ही आपको कुछ ऐसे युवा बंधु होंगे जिनकी आयु 50 से भी कम होगी आज के समय में। तो इसका जेनेसिस अभी से 50 साल पहले ही चल रहा है, जो कि मुख्यतः हमारे डिफेंस पर्सनल जो थे उनको सपोर्ट करने के लिए यह किया गया था, क्योंकि वह बड़े ही कम आयु में रिटायर हो जाते हैं और उनके कई तरह की लायबिलिटी रह जाती है बाकी। विशेषकर वो एनसीओ यानी कि सिपाही, लेंस नायक, नायक, हवलदार जो एनसीओ कैटेगरी में आते हैं, हालांकि हवलदार तो एसएनसीओ में आते हैं, कई जेसीओ होते हैं, यह भी बड़े जल्दी ही रिटायर हो जाते हैं। और यह देखिए बड़ा ही संयोग की बात है कि इनका जो रेशियो है भारत के डिफेंस फोर्सेस में, यह करीब 92 से 95% तक का है हमारी फौज में, सारी फौज में। और इनके लिए जो प्रावधान था सीपीसी जो कि सेंट्रल Pay Commission होते हैं, थर्ड सीपीसी से पहले 70% जो उनका मूल वेतन होता था उसका 70% हिस्सा इनको बेसिक पेंशन के रूप में दिया जाता था, जो कि थर्ड Pay Commission के बाद से इनको घटाकर 50% कर दिया गया। और तभी से ही OROP की जरूरत महसूस होने लगी, जो कि 33 इयर्स कंप्लीट होने पर यह लागू होता था। और इसका आप देखेंगे कि 70% से 50% आ गया, यानी कि आपको एक नज़र में दिखेगा कि सिर्फ 20% ही तो घटा, पर 20% ही नहीं, ये और भी ज़्यादा हो गया। आइए हम इसी बात को समझते हैं। यह जो 50% हुआ, यह हुआ 33 इयर्स कंप्लीट करने के बाद क्वालिफाइंग सर्विस। लेकिन हमारे एनसीओ, जेसीओ ये सब तो कर नहीं पाते हैं पूरे 33 ईयर सर्विस। उससे पहले ही सर्विस के रिक्वायरमेंट के लिए, सर्विस को युवा रखने के लिए इस तरह से नीतियां हैं कि उन्हें बाहर जाना पड़ता है। तो इस तरह से अधिकतम लोग 15 साल में ही चले जाते हैं। तो यहाँ 50 भी नहीं आ रहा, पूरे जो मैक्सिमम पेंशन है उसका 30% ही आता है। तो यहाँ से आप कह सकते हैं कि थर्ड Pay Commission के बाद जो 70% होते थे पेंशन, उसके 30% होने लगे। तो इस तरह से 40% का रिडक्शन होने लगा। और इसी तरह से धीरे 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 करके हमारे एनसीओ जेसीओ में थोड़ा सा गरीबी की ओर, यानी कि वो काम तो कर रहे हैं, अपने पूरे जवानी दे रहे हैं, अपना तन मन धन हर तरह से देश की सेवा कर रहे हैं, लेकिन जो राष्ट्र दे रही है उनको कहीं ना कहीं थोड़ी सी असंतुष्टि हो रही थी उसी टाइम से। और इसी असं-, असंतुष्टि को दूर करने के लिए OROP जैसा स्कीम आया, ताकि उन्हें अगर मजबूरी से भेजा जा रहा है तो उन्हें मिटिगेट किया जाए, उनके फाइनेंशियल जो कमियां हैं उनको दूर किया जाए। और दूसरे तरफ अगर देख लें, कमीशन्ड ऑफिसर होते हैं जो कि हमारे फौज के लगभग 5 से 8% होते हैं, उनके लिए इन सीपीसी में कहीं भी रिड्यूस करने का कोई प्रावधान नहीं हुआ, क्योंकि उनका पेंशन जो बेसिक पे था ये निर्बाध रूप से बढ़ता ही चला गया। अब चूंकि पेन, पे बढ़ रहा तो उनका पेंशन भी बढ़ते चला गया। तो यह OROP जो है, इसका जो क्वाइनिंग है, जेनेसिस है, यह इसी आधार पर हुआ कि यह जो सडन शॉकिंग है, 15 साल में चले जा रहे हैं, 17 में, 19 में, 24 में चले जा रहे हैं, तो उनके कारण जो एनसीओ जेसीओ में जो उनके फाइनेंशियल लॉसेस होते हैं, इन्हें कैसे किया जाए दूर। पर आज क्या हो रहा है यह तो आप देख ही पा रहे होंगे। तो यह जो टर्म है OROP, इसके द्वारा सभी डिफेंस pensioner को कवर किया गया, इरिस्पेक्टिव ऑफ सभी रैंक, चाहे उसमें कमीशन्ड ऑफिसर हो, जे जो जेसीओ वगैरह हों। हालांकि कमीशन्ड ऑफिसर की रिटायरमेंट की जो आयु होती है वो फिफ्टी, फिफ्टी सिक्स से फिफ्टी एट ईयर्स होती है, जिसमें कि स्पेशल प्रोविजन भी होता हो, री एम्प्लॉयड हो जाते हैं सेम रैंक पर, उनको इंक्रीमेंट भी मिलते रहता, पेंशन भी मिलता है, सिर्फ पेंशन से डीआर एलिमेंट हटा दिया जाता है। तो इस तरह से कई तरह के उनके फाइनेंशियल सिचुएशन को बनाए रखने के लिए कई तरह से प्रावधान दिए गए हैं, लेकिन वहीं एनसीओ और जेसीओ के लिए इस तरह से कोई भी प्रावधान नहीं दिया गया। तो यहाँ जो क्वाइनिंग हुआ था यह इसके मूल में एनसीओ जेसीओ ही थे 1973 के बाद, तो अभी तो आप यह समझ ही पाए होंगे। लेकिन दूसरे साइड जो OROP को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, जैसा कि हम सर्विस में ही थे, हमारे सारे जो अधिकृत होते थे, उत्कृष्ट सर्वोत्कृष्ट स्थानों पर होते थे, वो कमीशन्ड ऑफिसर ही होते थे। अब चूंकि हम अब एक सर्विसमैन बन चुके हैं, अब हम सिर्फ भारत के संविधान के द्वारा गवर्न किए जाते हैं, भारत के संविधान के रह दायरे में रहते हुए जो भी कानून बनाए जा रहे हैं, बिल पास हो रहे हैं, अमेंडमेंट हो रहे हैं, उसके अधीन है, ना कि किसी कमीशन्ड ऑफिसर की। तो आज हमें यह बात समझनी होगी कि आज हम प्रजातंत्र में स्वयं अपने आप को रिप्रेजेंट करें, ना कि किसी कमीशन्ड ऑफिसर की रिप्रेजेंटेटिव की जरूरत है। क्योंकि यह मुद्दा हमसे जुड़ा है तो प्रतिनिधि भी हमारा ही होना चाहिए। और यहीं कहीं ना कहीं थर्ड सीपीसी से जब से OROP का कंसेप्ट शुरू हुआ तब से उन्होंने ही OROP का नेतृत्व किया और अभी तक जितने मक्खन मलाई थे अधिकारी वर्ग के ही लिए। देखिए, मैं आपको पहले ही डिस्क्लेमर दे दूं, इस वीडियो के द्वारा किसी में भ्रामक स्थिति पैदा करने का मेरा उद्देश्य नहीं है। उद्देश्य यहां है वास्तविकता को प्रस्तुत करना। मेरा सिंपल सा कहना यही है कि जब एनसीओ, जेसीओ, अदर्स की जब संख्या 92 से 95% है, तो जब OROP की टीम गठन होती है, सरकार से मिलती है, डेलीगेट से मिलती है, आईएएस ऑफिसर जो उसके सेक्रेटरी लेवल के होते हैं, वहां हमारा प्रतिनिधित्व तो क्यों नहीं होता है? तो सबसे पहली चूक जो orop 2 के एरियर में कई लोग वंचित रह गए हैं, यहीं से शुरुआत होती है। अगर इसे 2.57 के बजाय 6 सीपीसी में 3.5 कर दिया जाता तो शायद यह नौबत नहीं आती। और आज कई तरह की असंतुष्टि है, विसंगतियां हैं, जो कि अगर मैं गिनाने लगूं तो शायद 2-3 घंटे भी कम पड़ेंगे। तो यहां मैं मुख्यतः OROP के जेनेसिस में बात करूंगा और यहां दिखाऊंगा कि क्या-क्या रीजन थे कि OROP के जो नहीं पूरे हुए। तो सबसे पहला तो OROP में विसंगतियां का जो कारण है, यह हमारे एनसीओ भाई बंधु जो होते हैं बड़े ही कम उम्र में अपना सेवानिवृत्त हो जाते हैं मजबूरी से, और उस उम्र में उनकी उम्र आप कह सकते हैं जो नायक रिटायर हो रहे हैं या कई सिपाही भी रिटायर हो जाते हैं ऑनरी नायक बनके, उनकी उम्र महज 33 टू 38 इयर्स होती है। और आप यह सोच के बड़ा ही आश्चर्य करेंगे कि इस उम्र में, चाहे वो डिफेंस के हों, pensioner के हों, जब आदमी 33 से 38 इयर्स के उम्र में होता है तो उसकी कई तरह की लाइबिलिटी होती है, जिसमें उनके बुजुर्ग माता पिता का भी देखभाल, उनके बच्चों का, छोटे बच्चे होते हैं उनके पढ़ाने का, कई तरह की कष्ट होती है। और उसी कष्ट के समय में उन्हें बाहर जाना होता है और उस समय उस पेंशन का सहारा एकमात्र यही OROP होता है कि उनको वही पेंशन दिया जाए जो कि अभी रिटायर हो रहे हों, यानी कि जो लेटेस्ट रिटायर हो रहे हैं और जो टुडे, उनके बराबर रखा जाए, तभी वो इन्फ्लेशन को बीट कर सकते हैं। और इसके ही उलट साइड जो अधिकारी वर्ग हैं उनके रिटायरमेंट की उम्र 56 टू 58 है, उनकी अच्छा खासा पेंशन है। तो उसके जैसा यहाँ आप अगर इसके मैट्रिक्स को देखेंगे जो कि हमने तथ्य इकट्ठा किया है, तो आप देखेंगे कि 85% जो हैं हमारे एनसीओ, जेसीओ वगैरह रिटायर हो जाते हैं 33 से 38 के ही उम्र में। 10% जो है 46 के, जो कि 41 से 46 के उम्र में होते हैं, और मात्र 5% ही होते हैं ऐसे जो कि ऑनरी रैंक या पूरा सुपर यूनिट करके जाते हैं। तो यह जो कम आयु में बाहर जाने का, कोई भी आदमी रोजगार प्रारंभ करता है वह यही करता है कि जब तक हमारी सारी लाइबिलिटी पूरा न हो जाए हमें यहीं बने रहेंगे, लेकिन ऐसा हो नहीं पाता क्योंकि सर्विस को युवा रखना है। अब यहीं से विसंगतियां शुरू हो जाती हैं, यहीं से उनके जो ज़रूरत है उसको मिटिगेशन के लिए पर्याप्त मात्रा में सब कुछ किया जाए। OROP का कंसेप्ट आया और तमाम मांग के बाद धीरे धीरे यह आगे बढ़ा। आप देख ही पा रहे होंगे कि किस तरह से बढ़ता है। तो मूल कारण यही है कि बड़े ही कम आयु में जवान को बाहर जाना पड़ता है और इसकी मिटिगेशन सिर्फ तभी हो सकती है, और उस समय में वो बिल्कुल फिट रहते हैं, मेंटली फिजिकली हर तरह से फिट रहते हैं, और तब उनके लिए इतना पर्याप्त मात्रा में कोई सुनिश्चित कोई लेटरल एंट्री नहीं है। वो हवलदार से भी रिटायर हुए हैं, कई बार नायक 18 साल 19 साल में भी रिटायर हुए, और फिर वो फ्रस्ट्रेशन में फिर से गार्ड बन जाते हैं, चाहे डीजीआर के थ्रू गार्ड बन जाते हैं, डीएससी गार्ड बन जाते हैं, या फिर प्राइवेट सोसाइटी के या प्राइवेट बैंगलों के ही गार्ड बन जाते हैं। तो इस तरह से उनका जो स्किल है उसका कहीं न कहीं दुरुपयोग या अनुपयोग हो जाता है, यानी कि भारत सरकार ने जो उन्हें अपस्किल किया था वह इस्तेमाल नहीं हो पा रहा, चूँकि वो बैकफुट पर आ जाते हैं, अपने घर गृहस्थी चलाना है, एक रेगुलर इनकम चाहिए, तो बड़े ही समझौता के मोड में जाके वो नौकरी करने लग जाते हैं। तो इससे उनके मोरल पर तो बड़ा ही ठेस लगता ही है। इन सब के ठेस के लिए सिर्फ OROP ही ऐसा है जो कि उन्हें एक सम्मानजनक पेंशन दे सकता है ताकि वो बचे हुए लायबिलिटी को पूरा कर सकते हैं। अब मैं बताऊं कि जैसा कि सेवेंटी टू फिफ्टी परसेंट हो गया थर्टी थ्री ईयर सर्विस में, तो ये सब थर्ड Pay Commission के कारण हुआ। अब इसके कारण क्या हो रहा है, हमारी प्रतिनिधित्व जो होनी थी यह सब नहीं हुई और कोई गारंटेड लेटरल एंट्री, जैसे ऑफिसर अगर रिटायर होते हैं तो उनका लेटरल एंट्री सीधे मैनेजमेंट लेवल में जाते हैं, लेकिन जवानों के केस में क्या है, वो या तो ग्रुप डी जाएं जहां की ट्वेंटी परसेंट रिजर्वेशन है, या ग्रुप सी जाएं जहां की फोर्टीन, टेन टू फोर्टीन परसेंट अलग अलग स्टेट गवर्नमेंट में, सेंट्रल गवर्नमेंट में है, कोई लेटरल एंट्री का प्रावधान है नहीं। तो इसके कारण बड़े ही, अब यहाँ क्या जरूरत होना चाहिए था, यहाँ होना चाहिए था एक, जैसे एस सी एस टी का आप जानते होंगे कि नेशनल कमीशन है, इसी तरह से एक सर्विसमैन का नेशनल कमीशन क्यों नहीं गठन किया गया, जो कि मुख्यतः उनके रिजर्वेशन या और भी कई बेनिफिट्स हैं उनका ख्याल रखा जाता। और वही हमारे एनसीओ, जेसीओ, ऑनरी कमीशंस के उनके भी स्वार्थ को OROP में रिप्रेजेंट कर पाते। पर आज हो क्या रहा है, हर तरफ, चाहे आप टीवी में देखें, मीडिया में देखें, हर जगह अधिकारी वर्ग के ही बड़े-बड़े <laughs> ऐसे महाराजा धीराज रहते हैं और उन्हें संयोग ऐसा होता है कि एनसीओ के अदर्स के पेंशन पेमेंट के बारे में पता नहीं होता, रैंक भी ठीक से पता नहीं होता, तो किस तरह से वो सोच सकते हैं। वो तो सिर्फ अपना ही अलाउंसेस बढ़ जाए, पेमेंट बढ़ जाए, पेंशन बढ़ जाए, इन्हीं बातों पर अपने पूरे इंटरव्यू को, अपने स्पीच को केंद्रित रखते हैं। तो आज ज़रूरत है हमारी सरकार को एक प्रजातांत्रिक सरकार के तहत, जैसा कि देश हमारा प्रजातंत्र है, तो यहाँ भी हमारे एक सर्विसमैन में भी प्रजातंत्र के सारे नियमों को बरकरार रखते हुए हमारी प्रतिनिधित्व उस जेसीओ से हो, एनसीओ से, अदर्स से हो, ताकि वो अपनी वास्तविक समस्या को रख सकें और उसके अनुसार OROP के अनुसार हो सके। आज आप देख रहे होंगे कि कितनी विसंगतियां हैं टेबल नंबर सेवन और टेबल नंबर एट। जब टेबल नंबर सेवन सिर्फ था OROP वन में, तो आज OROP 2 में टेबल एट की क्या जरूरत है। जो भी रिटायर हो रहे हैं 2018 में, उसका एवरेज लेके उस रैंक का, उस क्वालिफाइंग सर्विस को लेके आप उसको फिक्स करते चले जाइए। क्या जरूरत है टेबल सेवन और टेबल एट, यानी कि इसकी तो जो मूल स्पिरिट है उसी की हत्या हो रही है। और कई बार यह देखने में आया कि जो एक्स ग्रुप के लोग हैं उन्हें तो बहुत ही ज़्यादा रिड्यूस करके टेबल नंबर सेवन में दिखाया गया, क्योंकि उनका जो डिप्लोमा स्ट्रीम का पे स्केल होता था उसका कंसीडर ही नहीं किया गया। कई जगह यह देखा गया कि एमएसपी जो 6200 हो गया था 1400 से बढ़कर, उसको जब टेबल नंबर सेवन डिजाइन किया तो उसमें उन्होंने कंसीडर ही नहीं किया।
इस तरह से आप टेबल नंबर सेवन देखेंगे तो उसमें कई तरह की विसंगतियां और उस विसंगतियां के कारण तीन से चार हजार मूल पेंशन में कई एक्स ग्रुप हैं, उनके अंतर हो चुके हैं। अब आज जरूरत है हम इन सभी बातों को एक यूनाइट होकर आगे तक दिखाएं। इसके लिए प्रथम आवश्यकता यही है कि हम पहले मूल समस्या को समझें, वस्तु को समझें और फिर क्या-क्या हो सकता है इसके लिए हम आगे बढ़ें और जो भी रास्ता हो इसके लिए हमें सदैव तैयार रहना होगा। हम अभी तक संघर्ष करते रहे राष्ट्र की सुरक्षा के लिए, अब जरूरत है हमारी अपनी भी आर्थिक सुरक्षा के लिए, क्योंकि आज जिस हिसाब से महंगाई बढ़ रहा है और पेंशन के टेबल में घटा हुआ आ रहा है, तो किस तरह से आप महंगाई को बीट कर पाएंगे? तो निश्चित ही है कि कहीं न कहीं त्रुटियां रही है और जो कंसर्न अधिकारी हैं उन्हें इस पर विचार करने की ज़रूरत है। और आप लोग का यही है कि हम सब इस बात को जानें। आपको लगता है कि अगर इस वीडियो में कुछ बेहतर है जो कि सबको जानना ही चाहिए, तो आप ज़रूर अपने मित्रों के साथ, संबंधियों के साथ साझा करें और अपने जीवन का बहुमूल्य समय हमारे साथ देते हैं, इसके लिए तो मैं सदैव आपको हृदय की गहराई से धन्यवाद देता ही हूँ। हमारी OROP की श्रृंखला इसी तरह से जारी रहेगी। उम्मीद है आप हमसे जुड़े रहेंगे। सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, कमेंट करके पूछें। इसी श्रृंखला में आगे मैं और भी विस्तार में और गहराई में बात करूंगा कि OROP 2 में क्या-क्या विसंगतियां हैं और उसके दूर करने के क्या-क्या रिमेडियल एक्शंस, क्या लीगल रिकोर्सेस हैं, हमें क्या करना चाहिए, क्या इकट्ठा करना चाहिए, क्या जानना चाहिए। तत्काल इस वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं बनाते हुए अगले वीडियो में हम और भी विस्तार में बात करेंगे। और अंत में आप सबों से यही आग्रह करता हूं कि जिन बंधुओं का sparsh में माइग्रेशन हो गया वह अवश्य सुनिश्चित कर लें कि लाइफ सर्टिफिकेट अवश्य जमा कर लें, नहीं तो OROP 2 तो आने से नहीं रहा, जो रेगुलर पेंशन आ रहा था वह भी बंद हो जाएगा। इस लाइफ सर्टिफिकेट के स्टेटस को जानने के लिए आप pcda के ही साइट में वहां देख सकते हैं, लाइफ सर्टिफिकेट स्टेटस sparsh के साइट में देख सकते हैं। आप अपने home branch, pension paying branch में जा सकते हैं, वहां से कंफर्मेशन ले सकते हैं। अगर आपने नहीं जमा किया तो रीसबमिट कर दीजिए ब्रांच में। अधिकतर बैंक जहां से आपकी पेंशन आ रही वहां भी एपीआई दे दिया गया है, तो वहां से भी आप sparsh के पेंशन कर सकते हैं। तो अवश्य ही लाइफ सर्टिफिकेट जमा कर लें। मुझे पूरी उम्मीद है और यही आशा करता हूं कि आपका पेंशन निर्बाध रूप से आता रहे और OROP 2 का हर व्यक्ति को, हर pensioner को बढ़े, तभी हम महंगाई को बीट कर सकते हैं और देश के लिए और भी बेहतर एक छवि तैयार कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। Narendra Kumar, wellness consultant, entrepreneur trainer के साथ बने रहने के लिए फिर से मिलता हूं जल्दी ही।